अस्सलाम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। सर आज हम अपना एक I S eight के अंदर ही एक नया जो एरिया है वो देख लेते हैं, चेंज इन एस्टीमेट। हमने अपनी लास्ट क्लास तक I S eight में अकाउंटिंग एरर्स को कवर किया था। ये शुरू करवाने का हरगिज़ मतलब नहीं है जानी कि मैंने I S eight के एरर्स को ख़त्म कर दिया। अब जो सवालात आएंगे उसके अंदर चेंज इन एस्टीमेट भी होगा और अकाउंटिंग के एरर्स भी होंगे। सही है जी। तो you have to keep in in your mind कि हम दोनों को साथ लेके चलेंगे। अच्छा भाई, चेंज इन एस्टीमेट का मतलब ये है कि सर अंदाज़ा, ये कोई गलती नहीं है, ये कोई गलती नहीं है। यानी सर मैं अगर आपसे ये कहूँ कि ये आपके हाथ में नहीं है, लेट से जब मैं कहता हूँ कि अकाउंटिंग एरर हो गया और मुझे बाद में पता लगा, तो भाई वो मैंने खुद से चेंज नहीं किया था, मुझसे गलती हो गई थी और मैंने ऑल टुगेदर उसको जाके रेट्रोस्पेक्टिवली सही किया था। क्यों? क्योंकि अगर आज मैं सही कर लूँगा उसको तो जो कंपैरेटिव फिगर्स थे वो गलत दिख रहे थे। तो उसने कहा for the purpose of comparability आप पिछले सालों को भी ऐसे रीस्टेट करो कि जैसे वो कभी गलती हुई ही नहीं थी। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ सर, इससे पहले जो हमने किया था, इससे पहले जो हमने किया था वो हमने किया था अकाउंटिंग एरर। वो कहता है भाई जो अकाउंटिंग एरर है आपने उसको सही करना है तो आपने रेट्रोस्पेक्टिवली सही करना है, यानी पीछे जाके सही करना है। यानी जब जब जिस जिस साल में गलती थी आपने वो वो साल जाके सही किया था। एजेड की गलती थी एजेड में सही की थी, फॉर द ईयर की थी, पीएनएल में फॉर द ईयर की सही की थी। हमने ऐसे मल्टीपल सवाल किए। आज बारी आ गई है सर चेंज इन एस्टीमेट की। वो कहता ही है कि लेट्स टेक एन एग्जाम्पल। अच्छा पहली एग्जाम्पल लेते हैं कि भाई लाइफ ऑफ एसेट जो है आपकी वो चेंज हो गई आफ्टर सम ईयर्स। यानी पहले मैंने लाइफ कुछ और असेस की थी, बाद में जाके मुझे पता लगा कि लाइफ हो गई है कुछ और। सुकून से बैठिएगा, समझिएगा, इसको आगे लेके चलते हैं। मैंने ये कहा सर एग्जाम्पल ये है, company purchase plant at a cost of rupees, sir हम कह लेते हैं वन मिलियन, सही है, useful life at that time assess to be ten years. Sir दस साल इसकी लाइफ असेस की गई थी। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, एस्टीमेट है अभी। ये देखो ये क्या है सर, ये क्या है जिसको मैं अभी बोल्ड कर रहा हूँ, ये क्या है सर, ये है हमारा estimate sir, this is called estimate. सही है, दस साल मेरा एस्टीमेट है भाई, मेरा अंदाजा है ना कि दस साल चलेगा उसके बाद खत्म, तो मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा प्लांट। अच्छा भाई हमने क्या किया होगा सर, हमने किया ये होगा, लेट से परचेज डेट में अगर लिखूं तो वो है जनवरी वन दो हज़ार बीस, सही है जी। अब मैंने क्या किया होगा सर, मैंने ये किया होगा कि सबसे पहले मैंने एक एंट्री बनाई होगी जनवरी वन दो हज़ार बीस पे, जो नॉर्मल एंट्री होगी आपकी, हम इसको ज़रा यहाँ पे फॉर्मेट कर लेते हैं। तब प्लांट डेबिट हो गया और कैश क्रेडिट हो गया।
अच्छा sir plant debit cash credit आपका हो गया सर कितने से? सर ये सिंपली हो गया होगा वन मिलियन से। हमने कहा ये आ गया सर। ये तो हमने जो कॉस्ट पे की है वो मैंने सीधी सीधी कैपिटलाइज की है सर। अच्छा भाई इसके बाद इसके बाद मैंने कहा कि सर जब ये कैपिटलाइज हो गया वन मिलियन की अमाउंट से और इसकी फॉर्मेटिंग को सही कर लेते हैं तो मैंने कहा सर ये जो मैंने एंट्री बनाई है ना अभी, ये जो मैंने एंट्री बनाई है, ये बनाई है sir this is on January one 2020 ताकि डेट्स का भी ख्याल रखें हम। सही जी, ये जनवरी वन दो हज़ार बीस पे बन गई। अच्छा सर इसके बाद मैंने क्या किया होगा? सर इसके बाद मैंने ये किया होगा, पहले इसको यहाँ पर सही कर लेते हैं, डेट, और सर ये है पर्टिकुलर लिख देते हैं इसके ऊपर, और ये आ गया डेबिट और ये आ गया क्रेडिट। ये जी। अच्छा भाई सर हमने अभी एज ऑफ now सिर्फ एक्विजिशन की एंट्री बनाई है, सिर्फ एक्विजिशन की, सही है जी। अब मैंने ये कहा सर इसके बाद कि मैं इसको डेप्रिशिएट करूंगा। अच्छा मैंने कहा sir depreciation for the year 2020 की बात कर रहा हूँ, यानी 31 दिसंबर पे पहुंचने के लिए एक साल का डेप्रिसिएशन कितना? सर मैंने इसको डिवाइड कर दिया 10 से, ये आ गया एक लाख, ये आ गया सर एक लाख। अच्छा भाई एक लाख रुपए का डेप्रिसिएशन आ गया सर कितने साल होगा? सर एक साल का, एक साल का, क्योंकि यूजफुल लाइफ आपने असेस की थी दस साल। अच्छा मैंने कहा कि सर अगर मेरा एस्टीमेट चेंज नहीं हुआ, अगर मेरा एस्टीमेट चेंज नहीं हुआ तो मेरे एसेट की carrying amount, carrying amount sir इकतीस दिसंबर 2020 पे कितनी रही होगी? सर मेरे एसेट की कैरिंग अमाउंट इकतीस दिसंबर 2020 के ऊपर रही होगी दिस माइनस दिस. सही है जी। हम बिल्कुल प्योरली इसको कॉन्सेप्चुअल लेके चलते हैं ताकि इसको हम ऑल टुगेदर कनेक्ट कर पाएँ। मैंने कहा सर ये रहा, ये इसकी हमारी नौ लाख रुपए की कैरिंग अमाउंट होगी। सही है जी, बहुत सुकून से आपने देखना है। मैंने कहा सर अभी तक मेरा अंदाज़ा और एस्टीमेट सेम है। अब मैं आपसे अगर एक बात कहूँ समझाने के लिए यहाँ पर, सर आपसे अगर ये बात कहूँ कि अगर मुझे डेप्रिसिएशन निकालना है फॉर द ईयर 2020 का, मैं कह रहा हूँ फॉर द ईयर 2020 का, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि मैं डेप्रिसिएशन दो तरीकों से निकाल सकता हूँ? एक वजह इसलिए रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि मेरा एस्टीमेट चेंज नहीं हुआ। अच्छा मैंने कहा या तो मैं नाइन लाख रुपीज़ को डिवाइड कर दूँ नाइन से, क्योंकि एसेट की बेस चेंज कर रहा हूँ मैं, क्योंकि मैं कह रहा हूँ ये नौ लाख रुपए नौ साल बेनिफिट देगा। या तो मैं ये कहूँ और कि जो वन मिलियन था ये दस साल ही बेनिफिट दे रहा है, क्योंकि there is no change in estimate. मैंने कहा वन मिलियन की कॉस्ट है वो दस सालों में से एक साल का बेनिफिट दे चुकी है, तो अगर नौ लाख रुपए को पिक करोगे तो नाइन से डिवाइड करोगे, एक मिलियन को उठा रहे हो तो दस से डिवाइड करोगे। ये वही बेसिक चीज़ है जो मैं अगेन एंड अगेन पीपी में सिखाता रहा हूँ, यहाँ पे भी रिकैप दे रहा हूँ उसका। तो सर मैंने कहा मैं इसको उठाकर दस से डिवाइड कर दूं, सही है जी। ये आ गया डेप्रिसिएशन 2020 का। बात समझिएगा सुकून से। अच्छा भाई, हुआ ये कि मैंने अगर कैरिंग अमाउंट निकालनी है तो कैरिंग अमाउंट निकालने के लिए मैंने इसमें से इसको कटाया तो ये आठ लाख रुपये आ गया, एट लाख रुपीज़। अच्छा जी, मैंने कहा सर चलें ये भी बात समझ आती है। अब मैंने किया ये, मैंने कहा सर यहाँ पे लिख देता हूँ मैं कैरिंग अमाउंट एज एट इकतीस दिसंबर 2021। कितने साल हो गए बच्चों? दो साल हो गए, दो साल। अच्छा नाउ आपको बताएगा क्या, सुनिएगा, आपको बोलेगा ये नाउ इन 2022, सही जी, due to technological changes it has been assessed that useful life of plant, or I can say, I can say sir that total useful life of plant <clears throat> is assessed to be 8 years या 7 years कर लेते हैं। बात को समझें, उसने किया क्या भाई, देखो मुझे तो पता नहीं था ना कि क्या चल रहा है मार्केट में। हुआ ये कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुई, पता लगा कि मार्केट में इससे भी अच्छे नेचर के प्लांट्स आ चुके हैं जो मुझसे भी अच्छी प्रोडक्शन कर रहे हैं। तो जैसी बात है, पहले मैं सोच रहा था कि मैं कहाँ इसको 10 साल में रिप्लेस करूंगा, अब इस एसेट की लाइफ क्या हो गई, कम हो गई। That means कि I have to replace this plant as early as possible. पर अब ज़रा आप एक बात समझें इसमें कि सर अब टोटल यूजफुल लाइफ जो प्लांट की असेस की गई है वो कितनी की गई है सर, सेवन ईयर्स। तो अगर मैं आपको ये बात कहूँ ये चेंज कब आया है सर, ये चेंज कब आया है सर, आपकी आंखों के सामने ये चेंज आया है 2022 में। सर ये गलती तो नहीं है ना कोई कि मैं पीछे जाके सही करूंगा, भाई पिछले हिसाब से था वो सही था। ये मुझे बात कब पता लगी है 2022 में, यानी sir we have become aware of the fact regarding change in life in 2022। तो अब आपको ये I S eight ये कहता है, बहुत सुकून और तामुल से समझिएगा, अब आपको I S eight ये कहता है कि when ever you estimate changes, जब भी बच्चों आपका एस्टिमेट चेंज होता है तो आपने जो उसकी अकाउंटिंग करनी होती है, उसको अकाउंट फॉर करना होता है, उसको उस साल में करना होता है जिस साल वो चेंज हुआ है। पहली चीज़ फिर रिपीट कर रहा हूँ, फोकस होकर देखिएगा, इधर उधर नहीं होना आपने, ज़रा बिल्कुल सुकून से समझें। पहली चीज़ मैंने क्या कही कि सर जब आपने ये देखा कि जिस साल में आपका एस्टिमेट चेंज हुआ है तो impact should be taken in the year of change in estimate and in future years. तो सर इसका मतलब यह है प्रोस्पेक्टिव।
सर इसको ज़रा और क्लियर करें। भाई मेरा यहाँ पे कहने का मतलब यह है बच्चों, मेरा यहाँ पे कहने का मतलब यह है कि अगर आपने, अगर आपने, प्लीज़ सुनिएगा, अगर आपने यहाँ पर, मैं इसको ज़रा ऊपर ले जाऊँ ताकि ये और आपको विजिबल हो जाए। अच्छा भाई, अगर आपको पता लगे किसी साल में कि आपके एसेट की लाइफ चेंज हो गई है, तो पहले अपने आप से सवाल पूछो क्या ये एरर है? नहीं, मुझे पहले से पता नहीं था। अच्छा, एरर में भी तो बाद में पता लगता है ना भाई, एरर में बाद में पता लगता है, पर उसको होना सही चाहिए था। यहाँ पे मैंने पीछे सही किया हुआ, पीछे के हिसाब से गलत नहीं किया हुआ। ये एस्टिमेट का चेंज है तो बोलता ही है कि जब आपका एस्टिमेट चेंज होगा तो जिस साल चेंज हुआ है उस साल उसको अकाउंट फॉर करो और आगे आने वाले सालों में अकाउंट फॉर करो। That is called prospective. इसको हम रेट्रोस्पेक्टिव जाके पीछे सही नहीं करेंगे, इसको हम प्रोस्पेक्टिवली सही करेंगे, यानी जिस साल वो चेंज आया वो साल और उसके अगले आने वाले सालों में हम उसको अकाउंट फॉर करेंगे। तो सर पहले तो मैं इसकी फॉर्मेटिंग सही करूं और फिर हम इसकी अकाउंटिंग देखते हैं, फिर हम इसकी अकाउंटिंग देखते हैं। अच्छा, अब मुझे आप ये बात समझाएं यहाँ पर बच्चों, सारे बच्चे मिलके, कि सर अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो मेरे एसेट की carrying amount, carrying amount of asset as at January one 2022 कितनी है? Sir carrying amount of asset आ रही है मेरी आठ लाख रुपए, ऐसा ही है। अब मैं आपसे ये बात पूछूं, अब मैं यहाँ पे आपसे बात पूछूं, टोटल लाइफ नाउ कितनी है? सर टोटल लाइफ नाउ है seven years. Make sense, make sense. सवाल में लिख के दिए टोटल लाइफ, अभी टोटल कुल मिला के लाइफ उसकी कितनी है? सात साल। लाइफ यूज कितने साल वो चल चुका है? सर आपने कहा टू इयर्स चल चुका है, ऐसा ही है, बहुत सुकून से टू इयर्स चल चुका है। अच्छा भाई, तो मैंने कहा कि सर अगर मैं इसमें से ये माइनस कर दूं, अगर मैं बच्चों इसमें से ये माइनस कर दूं तो क्या मैं कह सकता हूं इसकी रिमेनिंग लाइफ now five years, इसकी रिमेनिंग लाइफ कितनी है सर? पाँच साल है। अच्छा भाई, मैं यहाँ पे लिखने लगा हूँ कि सर इसकी जो रिमेनिंग लाइफ है हमारी वो है पाँच साल। ये हमने आपके लिए यहाँ पे ये बना दिया। अच्छा भाई, अब सवाल ये पैदा होता है कि बच्चे बेवकूफ़ी क्या करते हैं कि इस वन मिलियन को डेप्रिशिएट करते हैं। भाई वन मिलियन में से तो दो लाख रुपए डेप्रिशिएट हो चुके हैं, बचा कितना है? एट लाख रुपीज़। तो सर एक चीज़ अपने दिमाग में भेजे में फिक्स करें कि अब आप ये कहेंगे कि ये eight lakh rupees that is the remaining carrying amount, वो पाँच ईयर्स का बेनिफिट देगी। यानी ऐसा सिंपल उसूल रखें, आपके एसेट की बेस चेंज हो गई ना। अच्छा वैसे देखिए आप अगर कुछ भी सब सही चल रहा होता ना तो आप कहते हैं यही एक मिलियन, यही एक मिलियन मुझे कितने साल बेनिफिट देगा? सर दस साल बेनिफिट देगा। बट अब मैं ये कह रहा हूँ कि एक मिलियन दस साल बेनिफिट तब देता जब मेरा estimate would have remain same, कि दस साल ही एसेट चलता। अब मैं कह रहा हूँ ओवरऑल उसकी लाइफ कितनी है? सात साल है, ओवरऑल लाइफ कह रहा हूँ जिसमें तो दो साल गुजर चुके हैं, तो बचा कितना? पाँच। तो मैं ये कहूँगा कि भाई अब मैं जब भी एस्टिमेट चेंज होगा तो उसके लिए मैं रिमेनिंग कैरिंग अमाउंट उठाऊंगा। सर मैं फिर लॉजिक देने लगा हूँ, रिमेनिंग कैरिंग अमाउंट उठाने का मकसद या मतलब ये है कि आप जो ऑलरेडी अमाउंट ऊपर डेप्रिशिएट हो चुकी है उसको वापस से डेप्रिशिएट ना कर दें।
पहले बताओ बात समझ आई? तो सर अब मुझे आप एक बात बताएं, मैं अगर यहाँ पे निकालूं डेप्रिसिएशन फॉर द ईयर 2022, तो सर आप ये कहेंगे कि आपने बच्चों 8 लाख को डिवाइड किया 5 ईयर्स से और मैंने सर इसको 8 को डिवाइड किया 5 से, तो ये आ गया 1,60,000 रुपये का डेप्रिसिएशन। कितने का सर? 1,60,000 रुपये का डेप्रिसिएशन। तो सर अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं तो सर मेरी जो डेप्रिसिएशन के बाद कैरिंग अमाउंट आएगी, मेरी जो डेप्रिसिएशन के बाद कैरिंग अमाउंट आएगी वो कितनी आएगी? तो सर आप बोलेंगे कैरिंग अमाउंट यहाँ से पहले कॉपी कर लेते हैं, कैरिंग अमाउंट एज एट दिसंबर 31 2022 वुड बी सर 8 लाख माइनस एक साठ, कितना हो गया सर? छः चालीस। कितना हो गया सर? छः चालीस। अब मुझे एक बात बताओ सर, ये तो हो गई मेरी कैरिंग अमाउंट। अब सर अगले साल का जो डेप्रिसिएशन होगा कैसे भाई, अब आपके ऊपर है। अगले साल का डेप्रिसिएशन में या तो आप एक काम करें कि छः चालीस को 4 से डिवाइड करें, या तो इस 8 लाख रुपीज़ को 5 से, क्योंकि अब आप कहेंगे जब तक एस्टिमेट फिर चेंज नहीं होता तब तक मेरे लिए ये 8 लाख रुपीज़ 5 ईयर्स के बेनिफिट दे रहा था, दैट्स इट। तो उसमें से अगर एक साल के बेनिफिट हो गए तो रिमेनिंग को 4 से डिवाइड करो या 8 को ही 5 से डिवाइड करो, बात एक ही है। I hope this is clear. पर सर मेरी बात समझें कि चेंज इन एस्टिमेट का सिर्फ एक ही तो क्रक्स है, वो क्या है सर? चेंज इन एस्टिमेट जब भी होगा तो जिस साल वो एस्टिमेट चेंज हुआ है आपने उसको उस साल अकाउंट फॉर करना है, उसके फ्यूचर में आने वाले सालों में। फ्यूचर में आने वाले सालों का क्या मतलब है भाई? ऐसे ही डेप्रिशिएट करो जैसे आपने इस साल किया है, यानी आपने इस एस्टिमेट के चेंज को पीछे जाके रिवाइज नहीं किया डेप्रिसिएशन, रिवाइज जो पहले हो चुका वो हो चुका, वो उसके हिसाब से सही था, वो कोई एरर नहीं था जो सही करोगे, वो उस वक्त का अंदाजा था, ये इस वक्त का अंदाजा है। पहले बताओ बात क्लियर होती है बच्चों? और एक और चीज़, तो आपको नहीं लगता कि एस्टिमेट के चेंज की वजह से due to change in estimate your depreciation has been increased by 60,000, ऐसा है, and your profit has been reduced by 60,000। अच्छा लॉजिकल सी बात है सर, एक चीज़ को आप 10 सालों में स्प्रेड करते हैं, आपने उसको अब 7 इयर्स में स्प्रेड करना है, और 7 इयर्स का मतलब है कि 2 साल हो चुके हैं तो बकाया 5 सालों में। तो जब आपका डिनोमिनेटर कम से डिवाइड हो रहा है तो आपका एक्सपेंस क्या आएगा ज़्यादा, यानी आप ये कहें एक चीज़ को 10 सालों में स्प्रेड करूं तो मेरा एक्सपेंस कम होगा, और एक चीज़ को कम ईयर्स में स्प्रेड करूं तो उसका एक्सपेंस ज़्यादा होगा। तो due to change in estimate आपके करंट ईयर के प्रॉफिट्स पे 60,000 रुपये का एक इम्पैक्ट आया है।
पहले बताओ ये बात क्लियर होती है? यानी सर अपने ऑल टुगेदर अभी एज ऑफ now सिर्फ चेंज इन एस्टीमेट का पहला केस देखा है जिसके अंदर आपकी लाइफ की असेसमेंट क्या हो गई है, चेंज हो गई है, और हमने सिर्फ ये समझ लिया कि whenever there is a change in estimate आप उस साल अकाउंट फॉर करेंगे उसको, उसके आगे आने वाले सालों में। और फिर डेप्रिसिएशन का भी ख्याल रखना है कि जो डेप्रिसिएशन बुक होगा वो कॉस्ट पे नहीं होगा, वो रिमेनिंग कैरिंग अमाउंट को रिमेनिंग लाइफ से डिवाइड करके होगा। बात क्लियर है? इसी के अगले लेक्चर में आपको बताऊंगा कि इसको प्रेजेंट और डिस्क्लोज कैसे करना है, क्योंकि बहुत ही रेयरली उसने ये पूछा हुआ है चेंज इन एस्टीमेट का, पर ऐसा हो नहीं सकता कि वो ना पूछे। सही है जी, मिलते हैं अगली क्लास में। जज़ाकल्लाह।